हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबके। Hope you guys are doing really well and welcome back to my channel. यहाँ यूके में ईस्टर हॉलीडेज़ थी और उनका स्टार्ट हो गया था, काफ़ी लॉन्ग वीकेंड मिला था, तो इसलिए हम लोगों ने सोचा कि चलो उसका फ़ायदा उठाते हैं और घर को ज़रा प्रॉपरली सेट कर लेते हैं, ठीक से सफाई शफाइयाँ कर लेते हैं। इसीलिए सबसे पहले स्टार्ट किया था बेडशीट चेंज करने से। बेडशीट हम लोगों ने चेंज कर ली थी। उसके बाद हस्बैंड अपनी कबर्ड भी आज सॉर्ट आउट कर रहे थे। इतनी सारी पोलो शर्ट्स और डिफरेंट शर्ट्स हैं जो वो पहन ही नहीं पाते थे क्योंकि वो ऊपर नीचे आगे पीछे हो जाती थी, तो वो आज सब सेट कर रहे थे। आजकल रोज़ सुबह उठते ही मैं तेज़ वॉल्यूम में सूरह बकरा पूरे घर में चला देती हूँ। दो ढाई घंटे में वो पूरी कंप्लीट हो जाती है। तब तक मैं काम वाम भी कर लेती हूँ, या कभी काम नहीं भी करती तो सिर्फ बैठ के उसको सुनती रहती हूँ। अच्छा है, ऐसा कभी कभी आप लोगों को कर लेना चाहिए, घर आपका महफूज रहता है हर तरह की प्रॉब्लम्स आफत से। हस्बैंड लगा रहे थे जी हूवर आज और मैं कर रही थी डस्टिंग। एक कमरे की मैं डस्टिंग करती जा रही थी, फिर वो वहाँ पे आके हूवर लगा रहे थे। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे मॉपिंग करूँगी। इसी तरीके से मिल बांट के हमारे सारे काम हो जाएंगे। जब भी मैं डस्टिंग करती हूँ ना तो मैं ये वाली जो विंडोज़ हैं हमारे हर रूम में उनको भी ज़रूर अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। वैसे तो ये डीप क्लीन प्रॉपरली होती हैं, लेकिन अगर मैं वीक में एक दफ़ा भी डस्टिंग करूँ तो मैं ऐसे अगर हल्का हल्का सा हाथ मार के भी नहीं क्लीन कर लूँ ना, ये साफ़ रहती हैं। डस्टिंग में मेरे घर में सबसे क्रिटिकल पार्ट है हस्बैंड का वर्क स्टेशन, क्योंकि उसमें इतनी सारी चीज़ें हैं, उन सब का ध्यान भी रखना, वायर्स का, हर चीज़ का, और सेटिंग भी उसकी ख़राब ना हो, क्योंकि अगर सेटिंग ख़राब हो गई तो फिर हस्बैंड का मूड भी ख़राब हो जाएगा। तो ये थोड़ा ट्रिकी पार्ट होता है, तो इसमें यहाँ पे मैं थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा के सुकून से तफसील से करती हूँ। और शायद आप लोगों को वीडियो में लग रहा हो कि ज़्यादा डस्ट नहीं है, बट अच्छी खासी डस्ट हो जाती है यहाँ पे। हाँ, यहाँ पे पाकिस्तान की तरह नहीं है कि सुबह डस्टिंग करी और शाम में डस्ट ही डस्ट है। यहाँ पे ऑलमोस्ट एक हफ्ते तक आपकी डस्टिंग लास्ट कर जाती है।
हम लोग ना ये सारा घर पूरा रीसेट इसलिए भी कर रहे थे क्योंकि कल हमारे लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट डे था, तो उसी की तैयारियों में हम लोग सब लगे हुए थे। क्या डे है, क्यों है, किस लिए हम ये सब कुछ कर रहे हैं, वो तो आप लोगों को नेक्स्ट व्लॉग में ही पता चलेगा। बट आप लोगों को बहुत एक्साइटिंग व्लॉग्स देखने को मिलने वाले हैं इंशाल्लाह आगे। सो प्लीज़ स्टे ट्यून। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहे। खैर, मैं प्रॉपरली सारी सफाइयाँ तो आप लोगों को नहीं दिखा सकी, लेकिन थोड़े बहुत सारे क्लिप्स दिखा दिए थे। हम दोनों ने मिल बांट के अच्छे से घर को क्लीन कर लिया था। और अब उसके बाद पूरा दिन ये सब करने के बाद मैं आ गई थी इफ्तार बनाने के लिए। आज इफ्तार मेन्यू में था पकोड़े, इसके अलावा फ्रूट चाट और पा, पाकिस्तान का कराची स्टाइल शामी बन कबाब, वो जो अंडा शामी बन कबाब होता है वो, और साथ में थी चना चाट। बन रखे ही हुए थे और अगर मैं उनको अब यूटिलाइज़ नहीं करती तो वो हवा लग के बासी हो जाते, तो इसलिए मैंने सोचा था कि आज इनको भी ख़त्म कर देते हैं। और पकौड़ों की रेसिपीज़ तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर ही चुकी हूँ।
अच्छा, आज ना मेरा दिल चाह रहा था बहुत ज़्यादा, वो जो हमें स्कूल टाइम पे लंच में फ्राइज़ मिलते थे ना, जो हमारे अम्मियाँ हमें लंच बॉक्स में फ्रेंच फ्राइज़ बना कर देती थी, वो थोड़े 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 से ऑयली और थोड़े थोड़े से सॉगी हो जाते थे, उस तरह के फ्राइज़ खाने का बहुत दिल चाह रहा था। जबकि घर में फ्रोज़न फ्राइज़ रखे हुए थे, मैं चाहती तो उन्हें एयर फ्रायर कर लेती, बट मेरा दिल था ऐसे घर वाले फ्राइज़ बनाने का। तो मैंने आलू काटे और सोचा कि बना ही लेते हैं आज, कोई बात नहीं, कभी कभी थोड़ा ऑयल वाला भी खा लेना चाहिए। वैसे मोस्टली चीज़ें हम एयर फ्रायर ही कर रहे होते हैं। और ये देखिए जी, ये क्या है, मैंने फ्रूट चाट बनाने की ड्यूटी हस्बैंड को दी थी, आज फ्रूट चाट उन्होंने बनाई थी और बना के फ्रिज में रख दी थी, ये बोल कर के इसमें सीजनिंग आप खुद कर लीजिएगा। मैंने काट दिया है। सीजनिंग करने के लिए मैंने निकाला तो देखा ये जो ऑरेंजेस हैं वो इतने बड़े बड़े कटे हुए थे, पूरे पूरे ऑरेंज को उन्होंने बस हाफ करके डाल दिया था। I think उनसे सही से वो कट नहीं रहा होगा, उसका जूस निकल रहा होगा। उसके अलावा भी मुझे फ्रूट्स बहुत बड़े बड़े कटे कटे दिख रहे थे, जैसे कीवी और ये सब कुछ। मैंने कहा लो भाई आज की फ्रूट चाट जो है वो इस तरीके से खाई जाएगी, बट मैंने रहने दिया। मैंने कहा कोई बात नहीं, अब उन्होंने इतनी हेल्प कर दी यही बहुत है। और बस मैं ये करूँगी कि इसको थोड़ा सा खोल दूँगी जो थोड़े डबल डबल हुए हुए थे कीनू।
बाकी मैंने फ्रूट चाट में सीजनिंग कर दी थी। सीजनिंग आप लोगों को पता ही है, हल्का सा नमक, उसमें शुगर आपके एज़ पर टेस्ट और थोड़ा सा चाट मसाला डाल के मैं ये सब कुछ रख दूँगी। उसके बाद मैं बना रही थी जी आज चना चाट। चना चाट बहुत सिंपल सी आज मैंने बनाई थी, कुछ भी मैंने उसमें डिफरेंट नहीं किया था। चने बॉयल हुए रखे हुए थे, बस उनको निकाल लूँगी जितना यूज़ करना है। साथ में मैंने आलू बॉयल कर लिए थे। अच्छा, चना चाट की भी ना वेरिएशंस होती हैं, जैसे चाहो बना लो और हर तरीके से ना वो डिफरेंट ही टेस्ट करती है। लेकिन मैं जो है वो आज बिल्कुल सिंपल सी बना रही थी। मैंने इसमें बॉइल्ड चने डाल दिए, उसके बाद आलू डाल दिए, साथ में धनिया पुदीना और डाल दी मैंने प्याज। अच्छा, प्याज यहाँ पे बहुत तेज़ बहुत स्ट्रॉन्ग आती है, तो मैं प्याज को काट के नमक वाले पानी में थोड़ी देर डाल के रख देती हूँ ताकि वो उसकी जो तेज़ी है वो निकल जाए। उसके अलावा चाट के लिए मैं यहाँ पे इमली निकाल रही थी। अच्छा, ये इमली ना यहाँ पे पेस्ट फॉर्म में ही मिलती है, इसके अंदर बीज बिल्कुल भी नहीं होते हैं। तो बस मुझे जितनी क्वांटिटी चाहिए थी वो मैंने निकाल के डाल दी थी। इसको थोड़ा सा पकाएंगे तो ये बिल्कुल पेस्ट टाइप बन जाएगी। और देखें यहाँ पे मेरे मज़ेदार से फ्राइज़ भी बन गए हैं। और अभी मैं इनको ऐसी जल्दी जल्दी निकाल रही हूँ, लेकिन बाद में मैं इनको स्ट्रेन कर लूँगी अच्छे से, ऑयल इसका बाहर निकाल दूँगी। वैसे तो जितना भी ऑयल निकालो ऐसे वाले फ्राइज़ में ऑयल रह ही जाता है। कभी कभी चलता है, खा भी लेना चाहिए ऑयल वाली चीज़ें, मतलब अब इतना भी क्या रिस्ट्रिक्शन लगाना ख़ुद पर। जब कभी मेरा बहुत ज़्यादा दिल चाहता है किसी चीज़ को खाने के लिए तो फिर मैं रोकती नहीं हूँ ख़ुद को और खा लेती हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं काट रही थी प्याज ऐसे लच्छा स्टाइल की, क्योंकि यहाँ मुझे बनाना था बन कबाब कराची स्टाइल का। अच्छा, बहुत डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे मिलते होंगे अंडा शामी बन कबाब, लेकिन जो बात कराची के अंडा शामी बन कबाब की है ना वो कहीं भी नहीं। It's like our street food, जैसे इंडिया में वड़ा पाव I think होता है, इसी तरीके से पंजाब साइड पे I don't know, I think Punjab side पे दही बल्ले और इस तरह की चीज़ों का ज़्यादा I think समोसा चाट, इस तरह की चीज़ें ज़्यादा वहाँ पे फ़ेमस हैं। लेकिन कराची में जो है वो ऐसे अंडा शामी बन कबाब बहुत ज़्यादा फ़ेमस होता है और वो वाली बात तो मेरे बर्गर में नहीं आ पाएगी,
बट फिर भी थोड़ी सी ट्राई कर लेते हैं। यहाँ पे ये बंस थे, इनको मैं सेक लूँगी अच्छे तरीके से चारों तरफ से और उसके बाद फिर मैं बाकी प्रिपरेशन करूँगी। अच्छा, बन को मैंने पहले इसलिए सेक लिया था क्योंकि फिर फ्राई पैन ना ऑक्यूपाइड हो जाएगा एग वगैरह बनाने के लिए। जिस ऑयल से मैं फ्राइज़ बना रही थी उसी ऑयल को मैं थोड़ा सा निकाल लूँगी और इसमें अंडा फ्राई कर लूँगी। अच्छा, वैसे मुझे अंडे के बगैर खाऊँगी, मुझे अंडे वाला बर्गर अच्छा नहीं लगता है, लेकिन हस्बैंड अंडे वाले ही खाते हैं, तो फिर मैं बस एक ही अंडे को ऑमलेट बना लूँगी। और ऑमलेट में मैंने थोड़ी सी हरी मिर्चें भी डाल दी थी, टेस्ट एनहांस हो जाएगा। आप लोगों को कैसा लगता है बन कबाब अंडे के साथ या अंडे के बगैर, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वैसे ये असल में तो अंडा शामी कबाब ही फेमस है, लेकिन अक्सर लोग मेरी तरह हैं जो नहीं खाते हैं अंडे के साथ।
ऑमलेट फ्राई होने के बाद मैं इसी पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल डाल के अपने शामी कबाब भी रख दूँगी। शामी कबाब मैंने काफ़ी टाइम पहले ही फ्रीज़र से निकाल के रख दिए थे, लेकिन फिर भी वो प्रॉपरली डीफ्रॉस्ट तो हुए नहीं थे। यहाँ ना डीफ्रॉस्ट करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है क्योंकि यहाँ का वेदर ऐसा है कि आप बाहर अगर निकाल के रख भी दो तो होम होम टेम्परेचर जो है वो थोड़ा हाई ही रहता है, तो चीज़ें सही से डीफ्रॉस्ट नहीं हो पाती हैं। यहाँ पे मेरे फ्राइज़ का सेकंड बैच भी कंप्लीट हो गया था और बस अब मैं पकौड़े फ्राई करूँगी। साथ साथ सारे काम मेरे चल रहे थे स्पीड में क्योंकि टाइम कम था। आज काफ़ी सारा टाइम हमारा सफाई सुथराई में ही लग गया था। काफ़ी सारा क्या, इनफैक्ट सारा दिन हम लोग लगे रहे थे। मैंने ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं किया और देखने में लग रहा है कि बहुत जल्दी जल्दी सारे काम हो गए, लेकिन हमने बहुत डिटेल में सफाई भी की थी, डस्टिंग भी की थी, बेडशीट्स वगैरह भी चेंज की थी। उसके अलावा मैंने लॉन्ड्री भी की थी, तो कपड़े वगैरह भी फैलाए थे और एक बैच नहीं दो तीन बैच लॉन्ड्री का आज मैंने किया था क्योंकि पिछले कुछ दिनों में ज़रा कर नहीं पाई थी तो ज़्यादा कपड़े जमा हो गए थे। सो, आज मेरा एक टास्क ये भी था कि मैंने सब कपड़ों को जो है वो आज फारिग करना है, धोना है, ताकि कल से मेरे जो है वो प्रॉपर डेली के ही रूटीन में आ जाएं काम। अच्छा जी, यहाँ पे पकौड़े डालने के बाद मैं कर रही थी अपने बर्गर्स को असेंबल क्योंकि जो मेरे शामी कबाब थे वो भी हो गए थे। दही वाली चटनी बनी हुई रखी हुई थी तो मैं उसी को यूटिलाइज़ कर रही थी। वैसे इसमें हरी चटनी भी ऐड कर सकते हैं, मगर जो मेरा ये रायता था इसमें बहुत सारी हरी मिर्च, धनिया वगैरह पहले से ही थे, तो बस मैं उसी को यूटिलाइज़ कर लूँगी। और मैंने ऐड किया था इसमें चिली गार्लिक, साथ में मैंने हस्बैंड वाले में रख दिया था एग, और साथ में अब मैं रख दूंगी प्याज के लच्छे। प्याज के बगैर तो ये अंडे वाला बन कबाब इनकम्प्लीट है, जो प्याज का क्रंच आता है ना उसकी बात ही अलग है। मैंने एक्स्ट्रा क्रंच के लिए इसमें लेटस भी डाला था। वैसे जो स्ट्रीट्स में मिलता है उसके अंदर ये लोग गोभी वगैरह भी ऐड कर देते हैं। हस्बैंड को क्यूकम्बर नहीं पसंद तो उसके में क्यूकम्बर नहीं मैंने ऐड किया था, अपने में मैंने क्यूकम्बर ऐड किया था लेकिन एग ऐड नहीं किया था, तो दोनों की प्रेफरेंस से बना लिए थे। और उसके बाद अब मैं दोबारा इनको एक दफ़ा सेकूंगी ताकि ये गर्म हो जाए। साथ साथ मेरे पकौड़े भी फ्राई होते जा रहे थे और बस ऑलमोस्ट टाइम होने ही वाला था और बस अब मैं जल्दी जल्दी सारे काम कर रही थी। जो इमली थी मेरी वो अच्छे से डिज़ोल्व हो गई थी। अब ये जो शान का चना मसाला आता है, यानी कि जो चाट मसाला आता है, नॉर्मल चाट मसाला नहीं, ये चना चाट मसाला है, उसका मैंने थोड़ा सा ऐड किया था, साथ में इमली वाला पानी डाल दिया, मेरी चना चाट भी रेडी हो गई। यहाँ पे बन कबाब भी सिक गए और पकौड़ों का लास्ट बैच भी फ्राई हो रहा था।
आज मैंने क्योंकि फ्राइज़ बना लिए थे इसलिए मैंने आलू वाले पकौड़े नहीं बनाए थे, मैंने मिक्स पकौड़ा बनाए थे। और ये थी मेरी मज़ेदार सी चना चाट। और जो फ्राइज़ बनाए थे उसके अंदर मैंने अच्छे से बहुत सारा तो मसाला डाला था, चाट मसाला था, हल्की सी मैंने पिसी मिर्च डाली थी, नमक डाला था। और आज मेरी मज़ेदार सी इफ्तार रेडी हो गई थी। अल्लाह का बहुत शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मज़े मज़े के खाने वो हमें देते हैं, उनका जितना शुक्र अदा किया जाए उतना कम है। अल्लाह आप लोगों के दस्तरखान भी हमेशा ऐसे ही रखें। बहुत हेक्टिक डे था आज का, लेकिन फिर भी सब कुछ अच्छे से मैनेज हो गया और अब हम अपनी इफ्तार एंजॉय करेंगे। इतनी सारी मेहनत करने के बाद तो ये बनता है ना। और देखें हस्बैंड का हाथ भी सबसे पहले ये हमारे देसी स्टाइल के पुरानी अम्मी की याद वाले फ्राइज़ पे हाथ गया था। जब मैं बना रही थी तब वो कह रहे थे क्या है इतने ऑयली क्यों बना रही हो, क्या ज़रूरत है, जो रखे हुए फ्रोज़न वो एयर फ्रायर कर लेते हैं। और अब जब मैंने बनाए तो एंजॉय उन्होंने भी किए। खैर आज का व्लॉग यहीं तक था। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।